क्या आपने कभी सोचा है कि आपको अगर एक ऐसे आइलेंड में छोड़ दिया जाए जहां पर दूर दूर तक सिर्फ और सिर्फ पानी हो और आपको सर्वाइब करने हैं पूरे 100 डेज वो भी एक हार्ड कोर वर्ल्ड में जहां पर एक छोटी सी गलती आपका गेम ओवर कर सक तो कि आपको लगता है कि मैं सर्वाइब कर पाऊंगा पूरे 100 डेज इस हार्ड कोर आइलेंड में जानने के लिए आपको भी मेरे साथ चलना होगा इस जर्नी में तो आइए शुरू करते हैं अपनी इस जर्नी को डेवन पर मैं स्पॉन हुआ था एक ऐसे आइलेंड में जहां पर एक पेड़ था कुछ डर्ट थी और उसके अलावा चारोवर सिर्फ पानी ही पानी था मैंने फटवर्ट से वुड कलक की अपने लिए बेसिक टूल्स पनाय और सैपलिंग को दوبारह से रीपलांट कर दिया उसके बाद मैंने पूरा area clean किया और मुझे जितने भी seed मिले मैंने उनको replant कर दिया ताकि मुझे food की कोई भी कमी ना हो क्योंकि मेरा island बहुत छोटा था इसलिए मैंने dirt गठा करके अपना जो island है उसको बड़ा करना स्टार्ट कर दिया उसके बाद मैंने अपने tools को upgrade किया store में और थोड़ी देर बाद मुझे coal भी मिल चुका था मैंने उसको भी collect किया और थोड़ा सा और mine करने के बाद मुझे iron मिल चुका था मैंने वापस mine में गया और अपना काम continue करा mining करते करते सुबह हो चुकी थी और में बहुत सारा coal भी कटा हो चुका था मैं बहार आया मैंने आसपास देखा बहुत सारा kelp था मैंने kelp को तोड़ा और उसको मैंने furnace में smelt करने के लिए रख दिया और इतने में ही मेरा पेड़ भी नहीं बनना चाहता था मैं उसको चाहता तो लूट सकता था बट मेरे पास खाना नहीं था इसलिए मैं वापस घर आ गया घर आते ही मेरा iron भी smelt हो चुका था तो मैंने फटावट से अपने बांकी सारे tools को भी iron मा अपग्रेड कया कुछ फिश को मारा था कि मैं खाना ख के माइन करूंगा और मैं वापस आगे हुआ से ऑन डे थ्री मैं दुबारा से चले गया ओशन में explore करने और थोड़ी दूर explore करते हुए मुझे एक ship rack मिली जिसमें काफी अच्छी loot थी और अब जाके मेरे पास food के कुछ और भी resources थे मेरे को कुछ carrot मिली थी कुछ बैमू मिल कि जिसके अंदर एक chest थी और वहां पर काफी सारी अच्छी loot थी मतलब वहां पर पहली बार मुझे potato मिला था और अब जाके मेरे पास food का एक और resource था मैंने फटावट से chest कलग की और मैं वापस अपने island की तरफ आ गया वापस अपने island पर पहुँचने के बाद मैंने एक ब सुबह होते ही मैं एक और बार निकल गया explore करने और थोड़ी देर explore करने के बाद मुझे एक छोटा सा island मिला जो कि शुरू होते ही खतम था लेकन यहाँ पर एक ऐसी चीज थी जो मेरी जरनी को बहुत आगे लेके जा सकती थी वो थी sugar cane तो finally अब मेरे पास sugar cane भी हो चुका थ काफे explore करने के बाद मुझे एक underwater runes दिखा जिसके अंदर एक chest थी और उसमें थी एक बहुत कमाल की चीज वो थी एक enchanted fishing rod और अब जाके मैं और ज़्यादा food collect कर सकता था पूरा दिन explore करने के बाद जब मुझे कुछ भी नहीं मिला तो मैं island पाया और मैंने fishing start कर दी मैंने fishing start करी ही थी कि मुझे फेंटम ने attack करना start किया और फेंटम से बचने के लिए मैं निकल गया mining के लिए पूरी रात mining करने के बाद day 5 की सुबह जब मैं वापस लोट रहा था मुझे दो spider दिखी मैंने उनको kill किया और मुझे मेरा पहला string दिखा अब जाके मैं अपने bed के थोड़ा सा करीब पहुँच चुका था मैं वापस island पाया और मैंने fishing start कर दी और day 6 की सुबह होने तक मैंने काफी सारे fish collect कर ली थी day 6 तो 7 पूरा time मैंने अपने farm पर काम किया और रात होते होते दुबारा से phantom ने मुझे पर attack कर दिया लेकिन एक एक करके मैंने उन सब को मार गिरा है 7 मैं मैं अपना island भी expand कर रहा था और दुबारा से अपने states को भी replant कर रहा था ताकि मेरे पास food की कोई भी कमी ना रहे day 8 की सुबह होते ही मैं दुबारा mining के लिए निकल गया और सबसे पहले मैं उन diamond के पास गया जो मैंने पहले छोड़ दिये थे मैंने उनको mine किया और मुझे 4 diamond महा से मिले मैंने उनको collect किया और आगे mining करता रहा थोड़ी देर में ही मेरी pickaxe टोट चुकी थी इसलिए मैं वापस island पा आया और मैंने अपनी पहली diamond की pickaxe बनाई उसके बाद मैं वापस mining के लिए निकल गया लेकिन मुझे सिर्फ और सिर्फ iron और coal ही मिला day 9 पर मुझे कुछ और diamonds मिले मैंने उनको collect किया और मैंने अपनी mining आगे continue की थोड़ी देर तक और mining करने के बाद finally मुझे एक mineshaft मिल चुकी थी इससे पहले mineshaft मिलने की इतनी खुशी मुझे कभी भी नहीं हुई थी क्योंकि अब जाके मैं यहां से string collect कर सकता हूँ और अब जाके मैं शायद अपने लेक bed भी बना पाऊंगा mineshaft मैं घुजने की देरी थी कि मुझे ए creeper ने attack कर दिया उससे मैं जैसे तैसे nipta ही था कि मैंने देखा सामने की तरफ से zombies का एक जुन्ड मेरी तरफ बड़ा आ रहा था मैंने attack करके उनको भी मार किरा है और मैं आगे explore करने लगा क्योंकि खत्रा आगे और भी बढ़ने वाला था इसलिए सबसे पहले मैंने इस spawner को तोड़ा वहां पर बहुत सारी cobwebs मैंने उसको collect किया और अब जाके finally मेरे पास bed बनाने के लिए wool कट्टा हो चुका था इस ट्रिंग collect करने के बाद मैं फटावर्ट से वापस island पर गया वहां जाते जाते रात हो चुकी थी वहां पर कुछ spider थे मैंने उनको मारा और उसके बाद से finally अपने लिए bed बना के मैं सो गया क्योंकि मेरे पास अब bed हो चुका था अब जरूत थी मुझे एक सुन्दर सा घर बनाने की इसलिए day 10 से लेकि day 12 तक मैं पूरी जोरो शोरो से तयारियों में लग गया घर के लिए समानी कठा करने में मैंने काफ़ी सारे सैपलिंग्स लगाये थे और जैसी वो grow और थे उनको cut करने के बाद दूबारा से में replan कर रहा था और साथ मैं अपना जो farm है में उनपर भी काम continue कर रहा था और इसी तरह ये तीन दिन पूरी तरह घर की तयारियों में निकल गए day 13 की सुबह से मैंने अपने घर का काम स्टार्ट कर दिया था और उस दिन मैंने अपने घर की पहली निव रखी तो मैं कुछ different सा घर बनाने वाल था इसलिए इस घर को बनाने में मुझे लगे पूरे 7 दिन और वो 7 दिन अब आप लोग enjoy करिए इस time lapse के साथ में day 13 के अब आप लोगे जाए चिर के अब आप लोगे आप लोगे आप लिए अब आप लोगे निवा में मौर्निंग में मेरा घर का structure पूरा complete हो चुका था अब जाके मैंने अपना जितना भी समान बाहर बिकरा पड़ा था उसको घर के अंदर shift किया और उसके बाद मैं लग गया interior पर अब अगर घर इतना सुंदर बना था तो घर के बाहर का area भी सुंदर बनाना था इसलिए पूरे माइनिंग के लिए जा ही रहता है कि सीडियो में मुझे सफेद कपड़ों में एक लड़का दिखाई दिया मैंने उसे नाम पूछा तो उसने बोला skeleton नाम सुनता ही मैंने उसकी खोपड़ी पर दो तलवारे मारी और मैं आगे बढ़ गया पूरा दिन माइनिंग करने के बा आगे अपनी माइनिंग कंटूनी की माइनिंग करते करते डे 26 की सुबह हो चुकी थी और मुझे उसके अलाव कोई भी डाइमेंड नहीं मिला इसलिए मैं वापस घर आ गया घर वापस आने के बाद अब बाद थी एक एक एक्सवी फार्म बनाने की इसलिए मैंने उसके लि नहीं है एक्सवी फार्म के लिए इसलिए डे 27 में मैं पूरा दिन माइनिंग के लिए चले गया और स्टोन कलेक करने के बाद डे 28 से मैंने अपना एक्सवी फार्म बनाना स्टार्ट कर दिया और पूरे दो दिन बाद मेरा एक्सवाम बने के एक्दम ग्रेडी हो चुका था डे 30 की सुवे हो चुकी थी और अब बारी थी अपने लेक नेदर पोर्टल बनाने की इसलिए मैं गया माइन में ऑपसीडियन कलक करने लेकिन जैसी मैं अपनी माइन में पहुंचा मैंने साम सामने क्रीप और और इसकलेटन्स में लड़ाई हो रही है और थोड़ी देर में इस लड़ाई का रिजल्ट ये निकला कि दोनों गुटों में से कोई भी नहीं बचा माइन के अंदर जैसे तैसे जान बचा कि मैं ऑपसीडियन तक पहुंचा और मैंने ऑपसीडियन कलक करन जैसे तैसे अपनी जान बचा कि मैंने अठारा उपसीडियन कलक किया और मैं वापस आइलें के लिए निकल गया क्योंकि अब जाना था मुझे नेधर इसलिए दे 31 की सुबहे सबसे पहले मैंने अपने लिए बनाए गोल्डन कैरेट्स उसके अलावाँ में पाच जितना भ होटल है वह बहुत ही बेकार जगम है वहाँ पास पास कुछ भी नहीं है और जहां तक नजार आ रही सिर्फ और सिर्फ मुझे लावा नजार आ रहा था तो पूरा एरिया बंद था इसलिए मैं अपने लेग टनल बनानी स्टार्ट की और थोड़ी देर में मुझे एक ओप इसलिए महां पर बचना बहुत मुश्किल था क्योंकि वहां पर कभी भी मुझ पर दुबार ऐसे होगलिन का अटेक हो सकता था मुझे अपने आसपास ब्लेज के आवाज सुना ही देरती इसलिए मुझे पता था कि आसपास पास कोई फोर्ट्रेस है बट मुझे कहीं भी द आया था इसलिए वो इंचेंट एवरी में भी माइन नहीं कर सकता था ब्लेज की आवाज सुनके मैं काफी देर तक आसपास ब्हूंटता रहा लेकि मुझे फोर्ट्रेस कहीं भी नहीं दिखाए दिये उसी द्वारान मुझे बहुत सारे अटेक हुए लेकिन जैसे तैसे मै मैंने अपनी जान बचाई और बहुत सार मैंने हॉगलिंस को भी मापे किल किया काफी देर तक आसपास भटकने के बाद फाइनली मुझे मेरी फोर्ट्रेस दिख गई थी और ये फोर्ट्रेस एक बरिट फोर्ट्रेस थी यानि की पूरी की पूरी ढखी हुई मैं फोर्ट्रेस के अंदर घूमी रहा था कि तभी अचानक से एक ब्लेज ने मुझे पर अटैक कर दिया जैसे तैसे मैंने उसको मारा और उसके बाद से पहले ही ब्लेज ने मुझे एक ब्लेज रॉट दे दी मैंने उसको कलेक किया और उसी टाइम पर मैंने देखा कि एक स्कलेटन मेरी तरफ बढ़ रहा है लेकिन तभी अचानक से एक फरिस्ता पिगलिन माहा से आया और अपनी गोल्डन सौर्ट से उसने उस विदर स्कलेटन को मार गी रहा है आगे जाके मैंने एक और ब्लेज को मारा और मैं फोर्टरस एक्स्प्लोर करनी लगा मैंने काफी देर तक फोर्टरस एक्स्प्लोर की लेकिन मुझे वहाँ पर नहीं नेदर वाड दिखाई दिया और नहीं कोई चेस्ट दिखाई दी मुझे एक स्पॉनर दिखाई दिया इसलिए मैं वहाँ पर गया और मैंने ब्लेज को मारने के बाद मेर पास 14 ब्लेज रॉड हो चुकी थी मैंने उनको कलेक्ट किया और डे 35 पर मैं ओवरवल्ड में वापस आ गया जैसी मैं वापस आया मैंने देखा कि मैं कोई अलग ही पोर्टल में आया हूँ मतलब जो मेरा पोर्टल मैंने बनाय हुआ था अपने बेस के पास में वह यह वाला पोर्टल नहीं था मुझे समझ नहीं आए कि क्या हुआ लेकिन वह बहुत ज़ादा दूर नहीं था इसलिए मैं बोर्ट से घर वापस आ गया Day 36 में एक बार फिर से मैं माइनिंग के लिए निकल लिए क्योंकि अभी भी मेरे पास diamond की बहुत कमी थी तो इसी तरह कफी टाइम तक माइनिंग करने के बाद मैंने बहुत सारे diamond कलक किया और Day 38 में वापस अपने base के लिए निकल पड़ा वापस आते डाइम मैंने कुछ obsidian भी कलक किया क्योंकि अब जाके मुझे बनानी थी एक enchantment table इसलिए मैंने वाँसे obsidian माइन किया और मैं वापस अपने घर पे आ गया घर आने के बाद सबसे पहले मैंने अपने लेक enchantment table बनाई उसके बाद से अपनी pickax को enchant किया और diamond की lagging और helmet बना के finally मेरा diamond का armor पूरा complete हो चुका था enchantment room के लिए सबसे जादा important होता है paper paper के लिए मेरे पास sugar cane थे लेकिन leather की यहां पर बहुत कमी थी यहां पर leather बिल्कुल भी नहीं था मेरे पास अब जाके मैंने अपने लेक mob area बनाई ताक कि मुझे यह होप थी कि शायद वहां पर कुछ cow वगरे spawn हो से कि उनको मार के मैं leather कटा कर सकूँ और अपने ले enchantment room बना सकूँ day 39 हो चुका था और अब जाके मुझे paper की भी ज़रूत थी leather तो चाहिए थे लेकिन साथ में paper बहुत important था इसलिए मेरे पास जितने भी शुगर कें थे मैंने उनको plant करना start किया और plant करने के लिए मैंने अपना जो jungle था उसको पूरे काटर वहाँ पर उस जगह को मैंने ready किया ताकि मैं वहाँ पर शुगर कें लगा सकूँ मैंने उसके साथ में जितने भी मेरे farms हैं उन पर काम किया मैंने जो wheat थी उसको तोड़ा दुबार से replant किया और इसी तरीक से मारा day 39 निकल गया enchantment room बनाने के लिए leather की बहुत ज़रोती और अब जाके मैंने decide कि है कि मैं एक बार फिर से nether जाओंगा और वहाँ पर hoglins को मारूंगा साथ ही मेरे पाद जितना भी gold अभी तक मैंने mine किया था मैं उनको भी लेके गया था ताकि मैं piglins से trade कर सकूँ और उनसे भी leather ले सकूँ nether मैं enter करते ही मैंने कुछ quards mine की ताकि मैं बाद में उनका use कर सकूँ साथ मैं कुछ magma को भी मैंने मारा और उसके बाद से मैं चलेगा piglins से trade करना करते करते साथ में वहां पर जितना भी मुझे gold लिख रहता है उनको भी साथ में mine करते जा रहा था ताकि मेरे पास gold की कोई भी कमी ना रहे तो इसी तरह hoglins को मार के mining करके उनसे trade करके day 41 फे finally मेरे पास बहुत सारा leather कटा हो चुका था और मैं वापस overworld के लिए आ गया day 42 उप अपने enchantment room के लिए मैंने कुछ bookshelf बनाई अब जाके मेरे पास leather तो था लेकिन अभी भी मेरे sugarkin बड़े नहीं हुए थे तो मैंने decide कै कि मैं एक exploration के लिए निकलूँगा शायद इसी आस में मुझे कुछ और चीज़े मिल जाएं थोड़ी देर explore करने के बाद मुझे एक ruin portal मिला और जैसी मैं उसके पास गया वहाँ पे दो gold के block थे मैं जल्दी से उनको mine किया साथ में एक chest भी थी और उस chest में कुछ epic loot थी पहली बार मुझे इस world में enchanted golden apple मिला था जो मेरे आगे बहुत काम आ सकता है क्योंकि ये है hardcore और यहाँ पर जान कभी भी जा सकती इसलिए मैंनों collect किया और मैं वापस अपने base की तरफ आ गया क्योंकि मेरे पर जितने भी sugar केंथे मैं उनको दुबार से replant करने रख राता ताकि वो एक बार में जल्दी से grow हो जाए इसलिए day 43 पर एक बार में फिर से explore करने के लिए निकल गया थोड़ी देर explore करने के बाद मुझे एक underwater ruin मिली मैंने वहाँ से chest collect की और मैं आगे और explore करने लगा थोड़ी देर में एक और मेरे को underwater ruin मिला वहाँ से कुछ chest में loot थी वो मैंने collect की और मैं आगे और explore करने लगा थोड़ा और आगे जाने पर मुझे एक ship rack दिखाई थी लेकिन जब तक मैं वहाँ पहुचा तब तक रात हो चुकी थी इसलिए मैंने decide किया कि आज रात मैं यहीं stay करूँगो और जैसी morning हुई मैंने वहाँ से loot collect की और मैं वापस घर के लिए निकल गया घर पहुचने के बाद अपने sugar gain को मैंने दुवारा से replant किया और उसके बाद से कुछ book shell जो भी बन सकते थी मैंने बनाई और अपनी bow को enchant किया और एक बार मैं फिर से दुवारा नेदर के लिए निकल गया नेदर पहुचता ही जो भी मेर पास gold था उससे मैंने एक बार फिर से trade करना start कर दिया और 7 महीं वहाँ जितने भी मुझे hoglins दिखाई दे रहते अपनी bow की बदत से मैं उनको भी मारते जा रहा था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेर पास leather cutta हो सके day 45 पे एक अच्छी trade के साथ मैं वापस घर आ रहता और 7 मैं वहाँ पे जो भी block से मैं उनको ले के आ रहता ताकि घर आने के बाद मैं अपना घर को और सुंदर बना सकूँ घर पहुँचने के बार nether और baseball से मैंने अपने घर के सामने एक एक रशता बनाए उसके बाद जो भी मैं नेधर से चीज़ा लाया था उससे मैंने अपने घर को सजाना स्टार्ट किया रात होते हो तो जैसी मैं घर सोने के लिए जा रहा था तो मैंने देखा कि मेरे घर के सामने एक creeper जा रहा था और वो मेरे तरब जैसी बढ़ने लगा मैंने फटा बट से अपनी बो से उसको मारा और मैं सोने के लिए चले गया Day 46 पर मैंने सबसे पहले अपने शुगर के इनको दुबारा से रिप्लांड किया और अपने लेक AF के एरिया बनाया और मैं पूरा टाइम AF के रहा वापस आने के बाद मैंने बहुत सारे मॉप्स को मारा और काफ़ सारे एक्स्वी मैंने collect कर ली अपने बोट के लए एक एरिया बनाया ताकि मैं एक जगह पर अपनी बोट को पार्क कर सको और वो जगह दिखने में भी सुदर हो अपनी माइन के लिए स्टेर्स लगाना इस्टार्ट किया ताकि मैं जल्दी से ट्रेवल कर सक हूं Day 48 पर में एक बार फिर से नेधर के लिए निकल गया, मैंने थोड़ा से एक्सप्लोर किया और थोड़ी देर में मुझे फाइनली एक और नेधर फोर्टेस दिखाई दी और ये वाली फोर्टेस काफी जादा बड़ी थी, फोर्टेस में थोड़ा से घुमने के बाद मुझे पर इतरी नेधर वॉर्ट ये नेधर वॉर्ट नेधर वॉर्ट मिल चुका था, मैंने वहाँ पर जितनी भी नेधर वाट थी उनको कलेक किया, और मैं आए फोड़ा सा आगे जाने के बाद मुझे कुछ चैस मिलिए वहाँ भाली फिर बनेश मभी ली लूटछ और मैं वार वापस बाहर आगया वापस अदेडाए मैंने जितना भी गोल्ड के था था मैंने उनसे पिगलिन से टेट करना स्टार्ट किया कुछ और अपने पोर्टल की तरफ आगया On day 49 मैंने अपने नेधरवाट का फार्म मनाना स्टार्ट किया उसके अलावा जो भी मेरे शुगर केन थे मैं उनको बार बार रिप्लांट कर रहा था ताकि ज्यादा से ज्यादा मेरे पार शुगर केन कटा हो सके और मैं अपनी लाइडरी कंप्लीट कर सकूँ उसके अलावा जितने भी मेरे फार्म थे मैं उनको भी काम कर रहा था और उनको दुबारा से रिप्लांट करते जा रहा था Day 49 की पूरी रात मैं सोया ये नहीं और मैं वेट करते रहा अपने शुगर केन के बड़े होने का थोड़े से अर्मार इंचैंट करने के बाद मेरी XP कम होगी थी इसलें मैं एक बार दुबारा से XP कलेक्ट करनें AFK चले गया एक्सिस हमसे काव जारे मॉप को किल करने के बाद जब मैं वापस आ रहा था तो मैंने देखा कि जो मैंने एक एरिया बनाया था जहाँ पर मैं चाहता था कि काव वगर स्पॉन हो वहाँ पर काव तर नहीं कुछ मौव स्पॉन हो थे इसलिए मैंने थोड़े दिर तक उनसे ल बहुत स्ट्रॉंग हो चुका था तो इस तरह ये भयानक 50 दिन सरवाइब करने के बाद मैं आज आपके सामने हूँ पूरे इंचेंटेड डायमंड आर्मिर के साथ और 7 मही अलिमिटेड फूर्ड रिसोर्स के साथ में आगे के इस जर्णी को देखने के लिए अगर आप लोग ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए बावाई